अच्छे नमस्कार आपका बीए में लाड़ेश्टा और इकोनोमिक्स पीस पेपर होने वाला है और याद कम्प्लीटली आफ्जक्टिव इस आफ्जक्टिव पेपर में आपको OMR सीट को कैसे फिल करें को मैं अभी बताने यहां पर लिखा हुआ होगा आपको यहां पर लिखा हुआ होगा आपको यहां पर कुछ भी नहीं करना है यह दिजीट वाला माल लेते हैं कि आपके पास नंबर होगा यह आपको छपा हुआ होगा यह आपको लिखना नहीं है यहां पर कुछ भी नहीं करना आपको OMRC सिर्टिस पेपर के लिए आपका पेपर नंबर मैंस का अगर है तो पेपर नंबर थी दिखेंगे अगर यह लिखा हुआ होगा होगा कि लिखा हुगा होगा अगर माली लिए हैं कि आपका चौछा पे पर के लिए है तो यहाँ पर फोर लिखा हुगा भी तो आप लिख देखे उसके नहीं दिखेगा बच्चे कि आपको रॉल नंबरहें इक लिए बय हम लिखा हुगा wheim कただ है किया करना है यहां पर आपको करना है बाल पेंढलपेंचwe бел अगर आप नोट करे तो कार्य है ऐसा कोई भी पेन उचन नहीं करना है इसलिए इंस्ट्रक्शन है कि आपको यहाँ पर बॉल पेन का इत्माल और ओभी ब्लैक कलर का बॉल पेन ठीक है यह आपका याद रखेगा ब्लैक कलर का बॉल पेन चाहिए अब जड़ा देखोगे माल लेते हैं यह देखेगा एक दो त चार पांच छे लेटर का छे डिजीट का आपका रॉल नंबर होगा वो रॉल नंबर आप एडमिट कार्ट खोली और उस रॉल नंबर को आप यहाँ पर फिल कर दीजिए सपोज करते हैं यह ब्लैक पेन से फिल करना है ब्लैक पेन से फिल करना है सपोज करते हैं कि आपका रॉल नंबर है 250868 मान लिखते हैं कि यह रॉल नंबर है तो आप ब्लैक पेन से इसी किलियर लिक्लियर लिलिखेंगे ठीक है अब यह OMR सीट है पेपर में पहले मिलेगा सब कुछ पहला पहले देखिए इसी लिए न कहा जाता है कि पेपर देने आप टाइम से पहले OMR सीट आपको पहले मिलेगा OMR सीट को सबसे पहले आपसे भरवाया जाएगा कुछ बच्चे ऐसे होते हैं कि लेट पहुंचते हैं और वो इतना लेट होते हैं कि OMR सीट को भरते नहीं है और लास्ट में कहते हैं कि पहले मैं अंसर दे दूँगा यह अंसर सीट को मैं भर अब OMR सीट का जो रॉल नंबर उगर ये सब पार्ट है वो लास्ट में भरूला ये गलत तरीका है जाद रखिएगा कितनी बार देखा गया कि बच्चे लेट पहुंचे और वो आंसर सीट में आंसर करना सुरू कर दिये और ये समझते हैं कि हमें रॉल नंबर उस्टन बुकलेट नंबर ये सब लिखने का लास्ट में हमें चांस मिल जाएगा नहीं बच्चे नहीं कार्ड एक्जामियसन कंट्रोलर जो होते हैं वह आपसे बीना भरवाय हुए एक फॉर्म ले लेते हैं और वैसे केस में आपका सारा महनत बेकार हो जाता कि आपके सारे महनत बेकार हो जाएगा आपने सारा महनत कि आपको और पहुँचना है तो आप जल्दी पहुंचिये इसलिए मैं करता हूँ कि टाइम से कम से कम आधा घंटा से 45 मिनट पहले पहुँचिए ये इंचूट भी यही करता है कि रिपोर्टिंग टाइम 30 गनट भी फोर ये करता है अगर आपका पेपर 2 बज़े से स्टार्ट होगा तो आपका रिपोर्टिंग टाइम 1 बज़े 30 मिनट है तो सबसे पहला काम क्या करना है बच्चे टाइम से पहले पहुँचिए आप क्या करेंगे सब कुछ फड़ी हो करके पहुँचिए अपने आपको सबसे पहला काम आपको क्या करना है और उखील करना है और आपको यहां पर क्या करना है यह रॉल नंबर आपके admit card पर मिलेगा उसके बाद एक question booklet code होता है एक question paper पर मिलेगा आपको इसके बाद जब एस तब कुछ भड़वा दिया जाएगा ठीक है उसके बाद क्या करेंगे आपको question paper मिलेगा तो जब question paper मिलेगा तो question paper पर booklet code होता है वो तीन डिजीट का होगा जो भी होगा वह आप भर दीजिएगा कैसे ncr लिख दिया सपोज करो कि आपके कोड का नाम है ncr तो n लिख दीजिए c लिख दीजिए आप लिख दीजिएगा ठीक है अब जरा देखो के बच्चे एक बात जरा सुनोगे उसकी question paper पर एक बात जरा नंबर होता है एक question paper booklet number होता है बच्चे उसी question paper पर होता है और उस पर नंबर को देख देख करके आपको बड़े अच्छा से लिखना है ठीक है जैसे हमने माल लिया कि question का पे booklet number है और वो माल लेते हैं 8802572 माल लिया ऐसे तो आप question paper का जो booklet number है उसके सब से उपर आप याद रखेगा पर लिजेगा एक question paper booklet number तो question paper पर लिखा हुआ होगा आप उसको पहले लिखना है और उस question paper का जो booklet code है ओ भी आपको यहाँ पर लिखना है उसके लिखने के बाद याद रखियेगा अच्छे एक दो गलतिया होने की probability है तो मैं आपको सउधन कराता हूँ आपका paper English medium में है कि Hindi medium में है यह देखना है तो आपका paper अगर English medium में है तो आप यहाँ पर capital letter में English लिखेंगे अगर paper आपका हिंदी medium में है तो capital letter में हिंदी लिखेंगा English लिखने के बाद यह हमारे पास ओवल है यह ओवल को आपको डार्क कर देना है यह डार्क करना है पुरू परली इसे आपको डार्क कर देना और वह भी ब्लेक अपे डार्क किस से करेंगे पच्छे इसके लिए instruction लिखा हुआ है कि आपको करना क्या है एक एक बात इस कोई बार सीट पर लिखा होता है कि आपको एच बी पेंसिल इस्तमाल करना है अब पुछोगे कि तीन चार की क्या जरूवत है अब को है एक एक समय को एक सेकेंड के टाइम को बचाना है कैसे यह जो फिल करना है ने बेटा OMR सीट का फिल करना है इस सब जो फिल करना है इस सब कुछ तो लिख दिया अब इसको फिल करना है तो हार्ड एक होता है हार्ड वाला हार्ड वाला नहीं है जो मेठ्री का काम हम भी नहीं करना अब इस OMR सीट को भरना है तो थोरी सी सौप् पेंसिल से आपको क्या करना है करेंगे तो जल्दी से जल्दी ये फिल हो जायगा तो उस पेंसिल को रखना है अब मैं 3-4 पोला कि तीन-4 इसलिए बोला कि कभी-कभी ऐसा होता है कि पैंसिल का प्रफिल कर रहे हो और उसके बाद माल लेते हैं कि वाग घिस करके छोटा हो गया अब आपको उसको भरने में दिक्कत होती है तो आपको उसको फिर एरेज करके उसके पॉइंट बनाने के लिए टाइम की जो समय लगता है उसको बचाना है तो आप उसको छोड़ेंगे आप प्र उसके बाद दूसरा एचबी पेंसिल का इस परा से आप इस्तमाल करेंगे तो आपका टाइम बच जाएगा एक एक सेकेंड का समय को बचाना है बच्चे इसलिए एक दो बात और है कि बच्चा जनॉर्णरी जो है वह पेपर में गलती कर देते हैं और वह गलती कर देत होगे बच्चे एक बात सुनो अंधयित आपका रॉल नमबर भड़ा गया आपने ब्लैक पेंसे आपने इसको भड़ दिया लेकिन जब आप रॉल नमबर मिलाते हो ति एस तमेंसे गलत हो गया दिए do it यहां पर कुछ दूसरा नंबर होना चाहिए यहां पर 3 होना चाहिए यहां पर 3 होना चाहिए था लेकिन आपका लिखा हुआ है 8 अब क्या करोगे अब तो हम फास जाएंगे मैं तो भई वह मार्च अब इसको बदल कैसे सकते हैं और इसको मिटाना भी है तो कम्प्लीट ऐसे मिटाओगे क्या पेपर को फार्द होगे नहीं इसलिए मैं अपने तरफ से एक एड़वाइस देता हूँ आप क्या किजिएगा वाइटनर ले लिजिए और बाइचांस हला कि कोशिस कीजिए कि ऐसी गल्टी ना हो लेकिन वाइटनर ले लिजिए अगर बाइचांस आपका यह माल लेते हैं कि यह नंबर गलत लिखा गया तो वाइटनर से आप इसके उपर वाइट लगा देंगे और उसके बाद उसको सूखने दीजिए और उसके बाद क्या करेंगे आप कि इस वाइटनर से के लिखने के बाद फिर उसी पर यहाँ पर लिख हो गया इसी पर आप आप क्या करेंगे कि आप जो भी आपका नंबर है मा लेते हैं 7 नंबर है तो आप 7 टाइप कर दी नहां पर लिख देंगे और इस तरह से आप अपने गल्टियों को सुधार कर सकते हैं इसलिए मैं अपने तरफ से करेंगे कर दीजेए उस पर है कि जो नंबर है वो लिख दीजेए पर नंबर ही तो पर लेका आपका जड़ा देखिएगा यहां पर है आपको करना है Sunat अपने इसको मिठाना होगा इसको यह पेन से लिखने मिठा नहीं सकते तो हiendo क्या किरोगे अप अब n लगाओगे और विदन लगाने के बाद यहां पर सी है तो सी लिख देंगे इसा आप करेक्ट्टिफ म कर जाएगा अgg पर Dimit कि आपको फिल करना है यह जो ओवल है वक्त लगता है अच्छा खासा वक्त लगता है और आप स्थामती से इस सब काम करेंगे क्योंकि यही अगर तही तो सब्सक्राइब आप 2 पर ऐसे कर लिजिए, concentration के लिए मैं छोटी सी point बता रहा हूं कि आप ए कर लिजिए, 5 है तो आप यहाँ पर कर लिजिए, यहाँ पर यह क्या करते है, ऐसे point ले लिजिए हलका सा, और आप set मत कीजिए, उसके बाद 0 है तो ए वाला कर लिजिए, 8 है तो आपका 8 वाला कर कर दीजिए, 7 है तो आप 7 बाला कर दीजिए, ऐसे point कर लेने से देखो, हम अभी 7 नहीं कर रहे है, उसकी छायंकित नहीं कर रहे है, हम सिर्फ है उस number को, इस OMR sheet के जो ओवल है, उस number को read कर रहे हैं, और इसमें हमें गलती होने की probability कम होती है, chance कम होती है, हम गलती कम कर पाते लेकिन आप अगर ऐसे करोगे, जैसे आपने ये है, आपने किया की 2, तो 2 को आप ऐसे पूरा state करोगे, उसके बाद 5 है, देखोगे यहाँ पर, अगर कहीं by chance आपका दिमाग concentration हो गया, इसमें है कि इस तरह से करने में वक्त जाबा लगता है, ठीक है, लेकिन अगर आप क्य करोगे कि ऐसे point आपने बना लिया, ये 2 हो गया, यहाँ पर 5 हो गया, फिर यहाँ पर 0 हो गया, यहाँ पर 8 हो गया, फिर उसके बाद यहाँ पर 6 हो गया, यहाँ पर 7 हो गया, ऐसे आपने कर लिया, तो इसके क्या होगा, अब oval को पूरा बढ़िया ठैक से, अब हमें इसको पहने की जरूवत नहीं है अब हमें इसको पहने की जरूवत नहीं है अब सर्फ If यह हो गया आपका सेटिंग कर दिया तोरा भी तोरना नहीं है ओबल को ही सेट करना है ठीक है आप ज़रा देखिएगा छे लेटर है यह डिजीट है तो हमारा छे डिजीट हुआ कि नहीं हुआ एक, दो, तीन, चार, पांच, छे तभी हमारा हो गया हमारा कुछ लिजीट है इस तरह से हम सेटिंग कर देंगे एंस्टी आर का है पाक तो आप सबसे पहले आप लिखोगी इन कहा है तो यहां पर इन है तो आप इसको क्या कीजिएगा ऐसे पॉइंट बना लिए उसके बाद पी कहां है तो यहां पर है आर कहां है तो आप जड़ा दिखिएगा आर यहां पर ऐसे कर लिया और इस तरह से करने के बाद मैं आपको बता देता हूं कि पॉइंट हो गया आप उपर से नीचे तक आप भरते जाएए आपको सेडिंग ही तो करना है आप इस तरह से करके करोंगेगा नहीं यह हो गया हमारा यह तैप का पैंसिल है तो इसलिए हमारा यह इधर से उधर होता भी है लेकिन आप कोशिस करें कि बरिना हो उपर से लेकर नीचे तक अमें इस तरह से क्या होगा सिर्फ सेडिंग करने कांप बच जाएगा हाँ पढ़ने की काम नहीं बचेगा पढ़ने काम दोने कर लिया उसके अनुसार्य नंपर को सेट कर दिया पाइंट आूट कर दिया अब हमसे गल्टी नहीं होगा एक एक गलती होने की जो चांस है ना बहुत ही कम हो जाती है, इसी तरह से question paper booklet number है, आप question paper booklet number को आप जैसे देखिएगा, यहां 8 हो गया, फिर दूसरा भी 8 हो गया, फिर 0 हो गया, फिर 2 हो गया, फिर 5 कहां है, तो 5 यहां हो गया, फिर 7 कहां है, तो 7 यहां हो गया, फिर 2 है, तो 2 ह अब आप अडाम से हैं एक तरफ से आप सेडिंग करते जाएए अब हमें यह पढ़ने की जरूत नहीं है कि कि इसको आठ कहां है और कहां है हमें सिर्फ पॉइंट जो किया हुआ उसको सेड करना है आप उपर से लेकर नीचे तक आईए और सेड करते चले जाएए है तो एक रीके मिस्टे करना निसेट मुद भांगा थे तो ऊढ़ानों सेड करना है यह इसको अब करना है इसको तो दिखे तो आपको काउंट करना है आप काउंट कर लिजाए ऑंक करना है कि इन अप टिन छे एक साथ इजिट का यह नंबर है कि हमारे पास दो एक टीन एक चार यह देखे 2, 3, 4, 2, 6, 1, 7 होगे इतना करने के बाद आपको क्या करना है वो ज़रा दिखेगा सारी instruction कहता है कि आपको कैसे करना है आप HB pencil से आप ऐसे सेड़ी नहीं करेंगे यह गलत तरीका है यह आपका answer है ऐसे टिक मार देंगे यह भी गलत है आपने पूरा proper ऐसे नहीं किया यह पूरा नहीं किया बीच में करके छोड़ दिया यह भी तरीका गलत है या बाहर बाहर आपने किया और बीच में आपने छोड़ दिया यह भी तरीका गलत है आपको correct method है यह पूरा का पूरा आपको setting करना है आपने बाहर बाहर से कर दिया भीच का कर लिया भाहर बाहर से छोड़ लिया बाहर का गलत बीच का लिए तरीका गलत है अब इन्स्टीक्शन का काम है आपका फिर यहां पर के जो इन्वेस्टीगेटर होंगे जो इन्वेस्टीकेटर होंगे वह कूण क्या करेंगे फिर इंस्ट्रक्षन देगें कि आप अपनी आंशर सीट आप फार सकते हैं तक इस नहीं देलिया आपको बाना नहीं है तेकिन अब क्या है कि सब कुछ फिल कर लेते हैं क्या होता है उपर का जो फॉर्म है उसको थोड़ा साझ होल गोल गोल और हमारी नजर तो वे चाहिने से भड़ा बाता है कि एक दो कोशन लिया देख लिया में निकाल लिया तो हमें तो फायदा हो जाए ङर यहांपर क्या है अगर ऐसा चांस मिलेगा तो आप कर सकते हैं और जैसे इंस्ट्रक्शन मिलेगा कि आप पेपर को खोलिए तो आप पेपर को आप खोलिएगा तो खोलने के लिए आपको क्या करना है जो पेंसिल है आप इस पेंसिल को लगाईए पेपर में ऐसे और उसके बाद आराम से फारिये अब ऐसा मत फारियेगा कि बीच से ही फट जाए अब इस तरह से खुल जाएगा कि बाद आपकी जरूवत होती अंसर से अंसर के अच्छे मैठ में आपके कुस्टन टोटल है एक सो और वे मार सीट को अच्छे मेरे पहले मैं करता था आप पहले सारे सवाल को बना लो और उसके बाद आप क्या करो की अंसर सीट की लगाई पहले क्या करो अप सभी कुस्टन को आप कर लो और कुस्टन को कर लो और उसके बाद खिल करो कि यह तरीका गलत है आप ऐसा काम मत किए क्योंकि एक दो बच्चों के साथ ऐसी हो चुक्त है हलाकि इस काम को करने में वक्त कम लगता है लेकिन को कुस्टन सेटिंग करने का सबसे लास्ट में सेटिंग करने का समय कम मिलता है ना पूटने का क्वेश्टन किया हुआ उसकी आप आंसर वह एक आसी पर भर नहीं पाए यह प्रूपलिटी बढ़ जाती है आप क्या करेंगे बच्चे एक बाद ध्यान से देखिए गाजी आप दो काम करेंगे यहां पर आप दो काम करेंगे क्या करेंगे और मैं आपको बता कशवाली बच्चे है टाइम मेनेज्मेंट है सारा के लिए टाइम मेनेज्मेंट का है के आप मैंनेश्मेंट में बहुशत देखिएगा आपकी पास है बिजनेस मैट्स लोग कर दिनी इस्टाड्स कि यह तिन पार्ट कभी भी आप क्या करेंगे लॉंग कुस्चन और ताइन लॉंग कुस्चन उसको है अप उसको है अज़िए लास्ट में तो यह इन चूटने इंस्ट्रक्शन दे रखा है आप क्या क्या करेंगे OMR seat के कहीं भी किसी जगा रफ नहीं करेंगे आपका जैसे OMR seat है आपने यहाँ पर रफ कर लिया एक गलत तरीका है यह नहीं करना OMR seat के back side में ठीक है? बैक side में कुछ भी नहीं लिखना है ठीक है? अजी अब जड़ा देखोगे अब answer seat को मिलेगा उस answer seat पर आपको क्या करना? देखिएगा answer seat है लेकिन answer seat का जोहाँ question है वहाँ पर मनाने से instructor मना है कि बैट कर नहीं सकते आपको मना है लेकिन बच्चे मानते नहीं है आप क्या किजिएगा ball pain का इस्तमाल मत की light pencil का इस्तमाल कर सकते तेकिन बच्चे मना है मेरे तरफ से भी मैं भी एरवाइस नहीं दूगा तेकिन मना है सबसे last में आपके पास कुछ pages होते हैं minimum 4 pages होते हैं और उस 4 pages में आपको refer करना है वो आप करेंगे तेकिन बच्चे मानते नहीं है यार कुछ अच्छा उसके बाद जड़ा देखिए गाजी एक आप काम और करेंगे time management आपको सबसे पहला काम करना है कि आपको question की selection करनी और question के selection में long question long question को सबसे last में देखिए अब रहां सवाल कि यार तुमको दो बात follow करनी आपने माल लेते हैं कि one number question है तो आप pencil से question paper पर answer पर नहीं answer पर answer seat पर नहीं करना कि इस पर यह हो गया तो इस पर टिक लगा देंगे ये गलत तरीका है ये आपको answer seat पर कुछ भी नहीं करना आपको answer seat पर इस question number के सामने इस question number के सामने जो answer होगा उसको सेड करना है आपको answer seat पर कहीं ही नहीं कुछ लिए यही omr seat computer में set होगा और वह scan करके आपके result बना कर दे तो आप क्या चाहते हैं कि computer आदमी थोड़े है कि आपको math कर दे computer करेगा और उसके बाद आपके answer का मार्स चेक कर लेगा उसके बाद आपको इस पर है कहीं धी आपको लिखना नहीं है ऐसे तो गया ठीक लगा दिए हो गया तो ऐसे ठीक लगा दिए ऐसा नहीं काम करना इस तब कुछ भी नहीं करना खचिला कारें आपको आनको क्स्जान पेपर है धवार उसकुष्चं पेपर में ऐसे आपान कौंट लगा देंगे कि एक question हो गया है यह question हो गया है यह question हो गया आप point लगा देंगे तो आपको यह पता चलेगा कि हमने कौन-कौन सा question कर लिया जो question नहीं हुआ जो time consuming है उसको सबसे last minute अच्छे यहाँ पर आपको अपनी बहादूरी कहा दिखाना आपको चलाकी कहा दिखाना आपको चलाकी यह दिखाना है कि आपको मार्स ज़्यादा से ज़्यादा कैसे है आप take mode में pass कैसे हो जाए ठीक है इस पर आपको चलाकी दिखाना तो सबसे पहले आपको जो question आता है और आता है लेकिन minimum time में होने वाला आप कुस्चन को पहले करें उस question को पहले करगा माल लेते हैं आपका question नंबर दो आसान है आप दो को करें और इसके बाद यहाँ पर शेडिंग कर लिए माल लेते हैं कि दो का यह है तो माल लेते हैं छे नंबर question आपको इजी लेगा कम समय में हो जाएगा तो आप इसको कर लिजेगा ऐसे माल लिया कि यह answer दस का answer यह है ऐसे कर लिए और जो question paper है वहाँ पर आप dot लगा देंगे आंसर सीट पर dot नहीं लगाएंगे question paper पर आप dots लगा ठीक है यह पता चलेगा कि कौन-कौन सा question आपका हो गया उसके answer पर भी आप dot लगा सकते हैं जैसे दो का question paper है और दो है उसकी answer यहां में तो आप च्या करोगे दो है तो दो के question paper पर dot लगा दिया अच्छे नमबर को साथ इस पर dot लगा दिया इसकी अंतर्ती है तो उस पर डॉट लगा अब चे इसलिए मैं बोल रहा हूं कि कोश्चन करते करते कभी कंसेंट्रेशन भीगर गया किसाल गया हमें यहाँ छे को स्टेदिंग ना करके यह शे का आंसर आपने स्थाथ पर कर दिया और आगे परते परते आप ऐसे करते जाएंगे त इसलिए आपको क्या करना है पुस्तन टेपर में आपका माल लेते हैं दो नंबर है यहां पर टिक लगा दिये इसकी आंसर एह तो इस पर टिक लगा दिये यहां पर पॉइंट कर दिए यहां पर दस है तो यहां टिक लगा दिया यहां पर पॉइंट कर दिए इस तरह से होगा कि लाफ्ट में आपके पास थोरा बहुत समय बसता है तो आप मैच कर सकते हैं कि इस कुश्चन का अंसर ए है भड़ा सही की नहीं पर ठीक है इस लिए मैं ऐसे इक वह आप कर सकते अच्छा बच्चे एक बात जरह सुनों मैं कहा कि इजी उस्टन और मिनिममम टाइम देने वाला हो वो खुश्चन पर जला धियान है तो रेटिकल कुश्चन पर आपको धियान देना है क्योंकि थिवरेटिकल कुश्चन में आपको सिर्फ पढ़ना है और आंथर देना है उसमें वक्त सबसे अधर था है इसलिए मैं आपको सबसे पहले एडवाइस दिया था कि आप इस्टार्ट के कोश्चन सबसे पहले करो आप इसकी काम इतना जल्दी हो सकता हूँ कोश्चन है आपके टार्गेट रख कर चलो इसको हम 25-30 के अंदर इस चा पिर उसके बाद आती है एलार और मैस का काम एलार में बच्चे चार पेपर है 20 मास का कोश्चन है और यहाँ पर जड़ा आपको देखना है समझना है क्या करेंगे कैसे करेंगे एक बात ज़रा सुनना हूँ इलार में भी ऐसा नहीं है कि सारे सवाल इजी होंगे इजी होते हैं लेकिन सारे सवाल इजी होंगे कि ऐसा ऐसा नहीं है तो इसमें भी आप चूच किजिए कि कौन हमारे असानी से बन जाएगा ठीक है इजिली कौन सा बन जाएगा उस question को पहले कर लिजिए करते जाईए और ठीक लगाते जाईए जैसे 52 है तो 52 पर ऐसे ठीक हुआ और बिजन एलार में हैं जैसे कोडिंग डिकोडिंग का question है नॉर्माली इजी हो जाता है अब उसके बाद है कि सिक्वेंस वाले सीरीज वाले question है नंबर सीरीज लेटर सीरीज अगर इजी मिल गया तो आप उसको करेंगे क्यारिक्सन टेस्ट वाला question ज्यादा तरीजी होता है और उसके बाद है कि सिटिंग अरेज्मेंट है ब्लड लेशन का question आप उसको अब जरा एक बाद जरा सुनूंगे उस पर कोशिस करेंगे लार टाइम डेता है ज्यार रखेगा इतना आसानी से आपको लार होने लिए में लेटा है कुंक्लूश्त मेफड अन्जान होता है विए उसका ठर्न ही होता है और मेफड सोचना परता है लाईजिक अले लाउजिक लगाना परता है सोचना परता है हमे लेटाओ बच्चे आप लाउजिकर लेज्निंग पर भिए आप मिनममम तीश से पाची coming कि यह एंट रखिए किसी एंट ने इस इंटू आ जा करते हैं आरा सेकेंड को तो तो वन पॉइंट टू मिनित वह ना वन पॉइंट टू इंटू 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 इस इपल टू एंटू लॉजकर रिजनी के लिए 24 मीनिट का समय दिया हुआ स्टैटिस्टिक्स के लिए 40 in to 1.2 अलतू 48 मिनिट का टाइम इसको दिया है और 48 मिनिट का टाइम इसको दिया स्टैटिस्टिक से आप समय बचाएंगे और उसको आप मैथ में लगाएंगे मैथ समय लेता है अच्छे एक बाद जरा सुनिएगा यहाँ पर है आपको यह सोचना इसलिए मैं बार बार बोलता हूँ के स्टैट्स पर सबसे जयाञा ध्याम देना है हमें इस कोस्चन को ढूड़ना है जो मिनिमां समय देता है लौज कर रिजुनिंग का कोस्चन आपकर सकते हैं Hakoda हमते धेर में होगा तो कि आप लौज्ट कर करो कर के आप मैथ में हैं कुछ ए पर क twee बोल ला हूँ के लिए मैं बोल रहा हूं कि आपको रेशियो एंड प्रपोर्शन का कुश्चन करना चाहिए इंडीसेस का इजी आजाए इंडीसेस का और पलस लॉग का अगर भी आजाए प्रक्से होने वाला हो इसके आजाए कम समय में हो तो आप कर लिजिए कोई जरूरी नहीं हर बार इ सब खेले जादा लगता है यह हमसे होने वाला नहीं है। बहुत समय लगेगा इसको लिखना परेगा यार उसको चौड़ दो बाद में करेंगे हमें हैं हमें कम से कम एक ह düşंगे के अंदर एके 10 को सब धा कोृइंक्ट हुण है सब कर सब लिगे में बता दो सब्सक्राइब हो जाना चाहिए अगर इतना हो जागा ना इसे स्पीड से अगर चलोगे तो बेटा दिमाग ठंधा रहेगा तर्व नहीं रहेगा अब अफ़क नहीं होगा सब्सक्राइब कर दिया एक ही पार्ट में लगा दिया पूरे चालिस मिनट तो आपके पास तीस समय बचा हुआ है इतना धिमांग घवराया हुआ होगा आप कैल्कुलेट मतलब कैल्कुलेशन करी नहीं पाँ कि इसकी आशर होगा क्या तो वहाँ पर आप तुक्के लगाने का काम मैंने तुक्का लगाना चाहिए निगले काना मैं ने बनाया था आप उसको देख सकते लेकिन तुक्के तुक्य लगाने का काम सबसे लास्ट मिनिट आप पहले से तुक्य लगाना शुरू कर दोगे दिमाग करेगा नहीं देर घंटा आपका विकार हो गया है चालिस कुस्ट आप तो बहुत डट लगा हुआ है धवराहट बढ़ जाएगा बेचा नहीं बढ़ जाएगा वैसे केस में क्या करोगे कि सिए बात रुट ना है एक ही तो है कि अंबर ज्यादा होते हैं समय को जाते हैं और इसी लिए तुछ समय लगता है तो यह आपको बता रहा था कि रेश्यू प्रपोर्पोर्ष्ट के कुस्ट यह होते हैं और पढ़ने माला हो श्यूंश में हो जाते हैं आप इस पर कोशिस करेंगे इंडिसेस और लॉक का कोश्चन अगर इजी आ गया तो आप ज़रूर ट्राई कीजिए नहीं इजी आया पेटा उसको कहिएगा सबसे दास्त में देखेंगे ज्यादा लिखने वाला होगा तर्चे आप उसको सबसे लास्त में होगा ज्यादा तर करीब करीब के चैनल ने शुरूर था दोहजारचे से लेकर दोहजार्टेश की सारी एक्सपरीट मुझे है देखा गया है कि इस करीब 17 ऐटारा साल में साथा साल में बस दो ही दो-चार्व अटेम्ट में हिसके क्वेट हैं तो आपको अगर आ गया तो ऐसा करोगे फिर उसके बाद आता है बच्चे equation का, equation में भी एगर माल लेते हैं, equation बना बना कर हमारे shortcut, mobile process नहीं होने वाला है, बना बना करके हमें मेहनत करने वाला है, language वाला question, ठोड़ दे या, last में देखना, ठीक है, समय मिलेगा तो फिर मिलेंगे, तो equation वाले में आपको linear equation का है, linear equation का question हो गया, quadratic equation का question हो गया, और QB equation का question, मैंने आपको ट्रिक्स बताया हुआ, आप उस ट्रिक्स का इत्माल कीजिएगा, आपको कुछ सोचने की जर्वत ही नहीं, आप quadratic equation का maximum question, जो अल्यपिकल, मैंने बताया था, type 3 वाला question तो मेरे किताब का, maximum question आता है, उस पर है, उस पर होग ज़्यादा करेंगे, linear equation का question पर दी, linear equation का question पर दी, linear equation का question पर आता है, लेकिन easy आता है, आप उस पर पोसिए, maximum ही question सब है, वो भाई चो ऐसे होने वाला है, आप इस पर जरूर फोकस करें, question को जरूर देखना चाहिए, अच्छे सबते ज़्यादा जो है, और हो है, time value of money, यह आपके हैं 12 से 14 question आते हैं, कभी कभी 10-10 question आये हैं, ठीक है, यह chapter है, यह आपका बहुत होना चाहिए, इसके लिए 11 questions में महत का होना जरूरी नहीं है, आपको जितने भी varieties के, मैंने बताया, आपको ऐसे ऐसे question बताया है, कि आप general video देखोगे तो बहुत वक्त लएगा, कि मेर इसके लिए अगर वीडियो दुखे के तो calculator पर आपको अंसरी, calculator पर maximum question का अंसरा है, तो आप हमारे उस तरीका को देखिएगा, और उसका इस्तमाल किजिएगा time value of money, एक problem आती है, कि question जो एना mixture है, आले कहां से महत से सुरू है, कि start से सुरू है, कि ELR से सुरू है, तो आप समझने आता जाया, आप उस पर टिक लगाते जाना, पॉइंट देते रहाना, टेंसिल से ही तो टिक लगाना है, अंजर से ही पर टिक लगा दो यार, इस से मत लगाना, ठीक है, क्या पक्षान होगा, क्या करते इन्वेजिलेटर, या रबर लगा के मिटा देना, रबर भी पर्मूटेशन और कमिनेशन, और मुटेशन और कमिनेशन की कुश्ण, पर इज़ि आप ज़रो, जब अभी तक सबसे ज़्यादा सब को सनाया है, होगी मिनमम् तीन को सनाया, रचे, आभरेज 3-4 को सनाया, यह बानां कर चले, इन चार को, सनाया, जपकर सकते हैं, वाला हो तो जो खाराब करने आओं मैंने पहले ही बोल दिया कुस्क को अवगाइट करो कि के बेटा सेक्वेंस एंस आधा है सेक्वेंस शीरीज के पोस्चन बेटा ये टाइम कंजूमिंग होता है आप इसके पुर्ण को देखें तायन कर जो कि जी आया रूट करो दरगे का कि नहीं यार मुझे लिखना पर लिशन करना प्यादा लिखना परेगा इसका इस दम याद रखें अभी सी लालत रहेगा कि यार छूट रहा है वो छूट जो होने वाला है उसको करते जाएं वह चूटने वाला है उसको लाव्ट में तो कि अनि अर्चीज कुछ भी नहीं ठोड़ेंगे बिटे जो तेज बच्चे मैं खाऊंगा हर चीज लगा तेकिन अगर जो एवरेज बच्चे आपश्पलस बिलो एवरेज बच्चे आपको कुश्ण के आप करो सिक्वेंस सीरीज हो गया सेर्थ सब्स्क्षन रिगलेशन है अच्छे स्ट्स अंसरे रिलेशन के कुश्चन है ना कि फॉष्टन को समय लेने वाला नहीं होता आप इस पर कि आप आप लगा सकते हैं तर्फिर संद्रेशन कि इसमें करीब करीब से पांच कोश्चन पेपर में आयब हुआ इस पर है आप कर सकते हैं कि अगर इसने भी कोई कोई ऐसा कुश्चन आजा जाए जोगी बहुत आख फराब होने वाला कि इसा लास्ट में सोचिए सबसे लास्ट में आता है बच्छे कैल्कूलस बच्चे मैंने जो वीडियो भेजा हुआ है वीडियो है आपके लिए आप तो समय है जिन बच्चों की 11-12 में उन बच्चों को तो करना लेकिन जिनकी बैक्डाउंड नहीं रही है उनको पस्ताना भी नहीं इस्ते है तरी तीन दो से कॉस्चन पांस तक पांस कॉस्चन तक और यह हुए यह कैं इतना जब सब कुछ करतेंगे इतना जब करलेंगे तो आपको बस सोचना कहां कहां इसपो छोड़ने की नहीं है आपको चांगर का इजिए अगर आ गया तो आ और इक्वेशन से हैं इसे को को से रेंगे तो बच्चे इस तensaries आपका जो 40 कोश्चन है ना इस 40 कोश्चन में से अगर 20-25 कोश्चन भी आगर आपने कर लिया अच्पी तरह से बस ठीक है डरने वाली बात नहीं है कि रिजनिंग में बच्चे आप जड़ा देखिए का मैंने आपको बताया था रिजनिंग में टाइम कर जूमी है ज्यादा सोचने वाला हो मैं इसके इन कुछ चैप्टर्स आप उस पर स्काम देता हुआ है आप ध्यान दीजिए और यह है तो 20 मिनट का समय आपको मिला हुआ है किस मिनट का मतलब है ज़्यदा आदा गंदा समय लगाई इस ट्रैट्स नहीं तो समय बचाना है और आदा गंटा समय इस पर लगा दीजिए आपका क्राम हो जाएगा तो 20 कुश्चन और इस तरह से हम करीब-करीब एक घंटा 45 मिनट में आप एक टार्गेट रख कर चले एक मैक्सिमम है अंदरा मिनट हमारा समय बच जाएगा अब 15 मिनट में है जो डिफिकल्ट कोस्चन आप 8 मिनट 10 मिनट का समय वह भी लगा लिए आप 10 मिनट का समय लगा लिए सारा भड़ लिए लास्ट में बच गया 5 मिनट अब आपके जितने भी कुश्चन बच गया अच्छे एक याद रखिएगा तुक्का लगाने का जो मेथड है वह है कि आपके 20 कोस्चन छूट रहे हैं रिस्ट है बेटा यह तो गेम है तुक्का लगाने का मतलब यह तो गेम हो गया अगर माल लेता है कि आपके 5 कोस्चन करेक्ट हो और 15 कोस्चन गलत होगे तो पांच मास तो आपके पलस आ गये अब 15 इंटू.25 0.25 मतलब क्या होगा 3.75 इंटू.25 यह आपका निगेटिव आ गया तो 5 में इसको आप माइनस करोगे तो 1.25 तो कंसेंग आपका मास पलस तर पलस हो सकता है है नहीं नहीं कहता कि यह हो ही जाएगा यह प्रुवालिटी है चांस अनुमान है कि कोई मैं यह नहीं कहता कि हो ही जाएगा यह हो सकता कुछ भी हो सकता आपका हो सकता है कि आपने जो किया जैमातादी प्रक्टिक लगा दिया और 20 कोश्चन में आपका 10 सई हो गया और 10 गलत हो गया तो क्या होगा कि 10 मार्स आया और इसमें से 2.5 एक कम हो गया तो सारे साथ तो आपका सरफलस हो गया तो आपने 80 कोश्चन कर रखा 80 में से अगर माल लेते हैं कि आपका साथ कोश्चन भी अगर करेक्ट हो गया तो 60 मार्स तो आपके आएंगे और यहां पर आपका पीस जो है इस बीस पर आपने तुक्का मारा हुआ तो 20 में भी आप देख लिए तो 40 कोश्चन आपको मैं माल लेता हूं कि 40 कोश्चन गलत ही हो गया सपोच करो अस्ती अटेंड किया 60 गलत हो गया सही हो गया और 40 कोश्चन गलत हो गया तो 40 इंटू 0.25 कर दो कि इतना होगा जी इंटू 0.25 दस हो गया नीगेटिव आ गया तो 60 में से आप 10 मैनिस कर दोगे तो अभी आप खेल नहीं गया तो अपको रिस्क को लेना परेगा तो इस तरह से आप करेंगे और ए तो हो गया कि बच्शे आपको करना क्या है इस इस तारह टाइम मैनेजमेंट का खेल है बच्चे, इस टाइम मैनेजमेंट को करना है और अच्छी तरह से करना, ठीक है, आप एक काम करेंगे, अभी से आपको प्रैक्टिस के लिए मैं एक बात बता देता हूँ, आप सभी के ग्रूप में मैं इस OMR Seat की PDF भेज देता हूँ, OMR Seat की PDF भेज देता हूँ, बच्चे, और आप क्या करो, आप उस सेंटाओ, करने की आप, ठीक है, आदर डालो दे, आपको जरा देखेगा, मैंने आपको यह बात बताया, कि आंसर सीट में अगर माल लेते हैं, दो सही है, तो कर लिया तो अगर यह आंसर है, आप बलैक से से भरना है, एच भी पेंसिल से सिल करना है, ठीक है, एच भी से एक रिये है, तो आप इसको क्या करोगे, तो, आप उसके बाद है, पांच चार का है, यह अंसर है, ठीक है, इस तरह से आप पूरा करते शाहिए, और एक बात याद रखेगा, आप से सिगनेचर करवाया जाएगा, और आपको सिगनेचर करना, सबसे पहले ही आप से जैसी OMRC भारा जाएगा, साइन आप से करवा लेगा, इस साइन कर दिया आपने, आपने साइन करने के बाद है, आप क्या करोगे, यहाँ पर इल्विजलेटर का साइन होगा, वो अपना साइन कर लेगा, उसके पर फिल्वाद ही आपको काम करने लेगा, तो घवराने की बाक नहीं है, वेमार्सीट को सबसे लास्त में फिल्क कर दिजिये, और फिल्क करके आपको काम क्या करना ऐ फिल्क कर देना, इस कि के पास समय है तो आप मिला सकते और अपराम से लिए पर मिल करने के बाद कि अच्छे एक आदत होती है सभी का हम को सब्सक्राइब को अधिस्क्राइब करोगे आप इस समर्ड करों पर क्या जरूरत है डिस्ट ज़स्ट आप अगले पेपर की तैयारी शुरूर एकनोमिक्स और बीसी एकनोमिक्स और बीसी के सब्जेक्ट है ना कि यह स्टोरिंग पेपर के जो एग्रिगेट के वज़ा से जो बच्चे फेल होते हैं उसको भरपाई करता है अग्रिगेट में आपका मार्स कम हो रहा है तो इकनोमिक्स बीसी के पेपर आपका है इस तवाले कम ही को एग्रिगेट में जो कम होते हैं उसको फुल्फिर करने का काम कि इसलिए आप इकनोमिक्स और बीसी के का पेपर को बड़ी अच्छे से रिवाइच कर दिजिए दो दिन समय मिलेगा यार ठीक है आपको कितना समय मिलेगा करी 26 को पेपर है इसको पेपर हो जाएगा और 26 का राप और 29 का पुरा बीन और कि इसका है आधार समय कि समय मिलेगा आप उसको पड़े अच्छे से देख सकते हैं और संभल संभल के समझ समझ के आंसर दिए अपने दिमार लगा कर जब हम आंसर देते हैं तो हमारा रिजल्ट बहुत अच्छा था रता हुआ हम काम करेंगे न लगा लगा कर अंसर देंगे तो आपके पास करने की प्रोलिटी बहुत बढ़ जाएगी तो बच्छे उसके बाद जब एकॉनॉमिक्स बीसी के का फेपर हो जाएगा और जो डिस्क्रस करना है आप करने जब यह सब कुछ हो जागा तो बच्छे एक बाद जरा सुनू अगर आपको लगता है पास हो जाएंगे तो बेगा थोड़ा दिन दो चार दिन इधर उधर करना है कर लो कि यह इंटर का प्रू करोता है यह हमारे पास आओ न हम आपको है गूगल डाइब पेंड है जो इंडिया के टॉप्मोस्ट पकल्टी हैं हम उनका है सर्विसेस दिए हमारे यहां लाइब एड़ सेंटर वाला भी प्लास शुरू रहा है कि अधर सेंटर मेरे कोचिंग में शुरू है वो आपको सर्विसे दिलवा देंगे आपमोस्ट टीचर का यह और आफ तर विदिए जिन बार-बार थोड़े पर नहीं जिन पर हो एक बार पर और धंसे प अभी पढ़ा इस पार ठीक नहीं हुआ दूसरा टीचर को अगली बार जाओगे यार इसी तरह से कंसेट में हमेशा कंफ्यूज होते जाओगे हमेशा जिन भी कंफ्यूज हो जाए अच्छे टीचर से एक बार पढ़ना और धंसे परना और जब क्लियर हो जाएका ना तो र बहुत बहुत सुक्रमाय देता हूं माता सर्श्वतित प्रप्ना करता हूं आपका पेपर बहुती आसे निकलवादे तेंशन फिड़ी रहें और आपका जिन्दगी आपका भविश आपका लाइफ बहुती इसके साथ साथ सायार जयक्ति जाएका जाएका तेंशन प्रप्ना करता हूं आपका जाएका माता लाइब बहुती आपका जब के दो इसके साथ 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 झाल झाल झाल